जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अप्रैल माह के तीसरे सप्ताह के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए 15 अप्रैल से 21 अप्रैल तक का समय कैसा रहेगा, ये सात दिन आपके लिए किस तरह से रहने वाले हैं, कौन से योग बनेंगे, क्या नक्षत्र होंगे, कौन सा ग्रह अपनी राशि बदलेगा और आपके ऊपर किस तरह का प्रभाव डालेगा, आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में जानेंगे। फिर वो आपकी शिक्षा हो, पारिवारिक जीवन हो, स्वास्थ्य हो या आपका करियर, आर्थिक स्थिति हो। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, 15 अप्रैल से 21 अप्रैल तक की हम बात कर रहे हैं और नवरात्रि चल रहे हैं, चैत्र नवरात्र, और ये पूरा सप्ताह यानी ये पूरे सात दिन नवरात्रि में ही बीतने वाले हैं, माँ दुर्गा की उपासना में बीतने वाले हैं। ये सप्ताह की शुरुआत तीसरे नवरात्रि से होगी, गुरुवार के दिन से, और जो अंतिम दिन होगा सप्ताह का वो नवदुर्गा नवमी तिथि होगी। माँ दुर्गा का अंतिम दिन, जिस दिन कंजक जिमाई जाती है, कंजक बिठाई जाती है। अब इस दौरान कुछ ऐसे परिवर्तन भी होंगे, कुछ ऐसे योग भी बनेंगे जो बड़े पावरफुल हैं। तो एक तो चंद्रमा की स्थिति की पहले बात करें, चंद्रमा वृषभ, मिथुन और कर्क तीन राशि में गोचर करते हुए इस दौरान निकलेंगे। और ये जो चंद्रमा का गोचर होगा, चंद्रमा वृषभ राशि होंगे पंद्रह अप्रैल से। तो वृषभ राशि में राहु बैठे हैं, राहु के साथ चंद्रमा युति करेंगे। उसके बाद मिथुन में चले जाएंगे। मिथुन में चौदह अप्रैल को मंगल आ चुके हैं, तो यहाँ चंद्र और मंगल की युति होगी। उसके बाद चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में चले जाएंगे। ग्रहों की बात करें तो देखिए 16 अप्रैल को बुध का राशि परिवर्तन होगा। बुध राशि बदलेंगे और मेष राशि में आ जाएंगे। मेष राशि में चौदह अप्रैल को सूर्य आ चुके हैं जो आपकी राशि के स्वामी हैं, और शुक्र तो पहले से ही बैठे हुए हैं। यानी तीन ग्रह मेष राशि में होंगे। अब देखिए जी सूर्य का गोचर है, ये उच्च का उच्च के सूर्य हैं। आपके लिए तो वैसे भी ये बड़े ही बेनिफिट वाले हैं, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी उच्च भाव में बैठे हैं। जब कोई उच्च का होकर बैठा है, जिसको पदवी पर बैठा दिया जाता है, तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। और आपकी राशि के स्वामी हैं तो आपके लिए तो वैसे भी ये अनुकूल रिजल्ट देने वाले साबित होंगे। साथ में बुधादित्य योग भी बन जाएगा सोलह अप्रैल से। अब त्रिग्रही योग भी बनेगा। जो सप्ताह की शुरुआत हुई है वो आपके चंद्रमा की स्थिति वृषभ राशि में यानी आपके दसवें भाव में चंद्रमा की स्थिति से हुई है। दसवें भाव का चंद्रमा है, राहु और चंद्र की युति हो रही है, और ये जो ग्रहों की स्थिति है ये बड़ी शुभ दृष्टि आपके ऊपर डालेगी।
आपकी राशि के कुछ लोगों को इस सप्ताह की शुरुआत में धन लाभ होने के योग बने हुए हैं। आपका स्वभाव काफ़ी अच्छा होगा। सामाजिक जगहों पर आपकी लोकप्रियता में इजाफा हो सकता है, जिससे समाज में आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। कुछ ऐसे गणमान्य लोगों के साथ आपका उठना बैठना होगा। आपकी स्थितियाँ जो हैं उनमें निखार आता हुआ दिखाई देगा और ख़ास तौर से करियर के मामले में ये समय अनुकूल है। अब आपकी राशि के स्वामी सूर्य मेष राशि में जा चुके हैं, अपनी उच्च राशि में जा चुके हैं। 16 अप्रैल को बुध भी मेष मेष राशि में सूर्य के साथ आपके नवम भाव में बुधादित्य योग बनाएँगे और ये जो बुधादित्य योग होगा, ये आपके करियर में बड़े बेहतर परिणाम देगा। इस दौरान आपको हर प्रकार के जो सुख है वो प्राप्त होंगे, हर तरह के नकारात्मक विचारों से आप दूर रहेंगे और किसी भी तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं जो कि गैर कानूनी है, उनका हिस्सा बस आपको बनने से बचना होगा, वरना परेशानी हो सकती है। ऐसे लोगों के बीच बिल्कुल ना रहें जो नकारात्मकता फैलाते हैं, ऐसे लोगों से दूर रहने का प्रयास करें। इस दौरान सप्ताह की शुरुआत में छात्रों के लिए बड़ा अच्छा समय रहेगा। आप इस समय अवधि में अपने ध्यान को केंद्रित करने के लिए योग का सहारा ले सकते हैं, अपनी फोकस को बनाने के लिए ध्यान का सहारा ले सकते हैं, कुछ मोटिवेशन की बुक्स आप पढ़ सकते हैं जिनसे आपको अच्छा समय देखने को मिलेगा। इसके अलावा ये जो मध्य समय होगा, यहाँ चंद्रमा मिथुन राशि में होंगे, मंगल के साथ गोचर करेंगे और मंगल के साथ गोचर आपके ग्यारहवें भाव में होगा, जो कि लाभ का भाव कहा जाता है। तो ये समय आपके लिए कई तरह से लाभ देने वाला होगा। अब देखिए, नवरात्रि भी चल रहे हैं, माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के दिन हैं, पूरे सप्ताह में नवरात्रि का माहौल रहेगा, जश्न का सा माहौल होगा, धर्म कर्म में आपकी रुचि होगी। इस दौरान आर्थिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, थोड़े खर्चे ज़रूर देखे जा सकते हैं, लेकिन इन खर्चों को आप थोड़ा सा अगर कंट्रोल करके चलेंगे तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं होगी। लेकिन ये समय आपकी आमदनी में भी ज़बरदस्त बढ़ोतरी लेकर आया है। अब देखिए, जब भाग्य भाव में तो मेष राशि में आपकी राशि के स्वामी हैं, बुधादित्य योग बना रहे हैं और दसवें भाव में राहु बैठे हुए हैं, राहु की दृष्टि है। अब आपके ग्यारहवें भाव में चंद्र और मंगल की दृष्टि है और ये स्थिति आपके आर्थिक जीवन को अच्छा करेगी, आपकी आमदनी को बढ़ाएगी, आर्थिक जीवन में आप सही से संतुलन बैठाने में सक्षम होंगे। मंगल एकादश भाव में है तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद समय है। आपको अपने पुराने दोस्तों से मिलने का मौका मिलेगा, करीबियों से मिलने का मौका मिलेगा, कोई महफिल में जाने का, किसी कार्यक्रम में जाने की दावत आपको मिल सकती है, वहाँ भी मौका मिल सकता है। किसी पार्टी का आयोजन आप कर सकते हैं। तो ऐसी चीज़ों में ही ये समय आपका बीतने वाला है। इस दौरान जब चंद्रमा कर्क राशि में होंगे, यानी कि अपनी राशि में बैठे होंगे, तो ये स्थिति आपको थोड़ा सा सुस्त ज़रूर कर सकती है।
क्योंकि बारहवें भाव में चंद्रमा होंगे, थोड़े से सुस्त आप रह सकते हैं या फिर आप कुछ विक्टिम कॉम्प्लेक्स का शिकार हो सकते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा संयम बरतें, थोड़ा ध्यान दें अपने ऊपर। और इसके बावजूद आप जो भी कार्य क्षेत्र से जुड़े हैं, नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं, दुकानदारी करते हैं, लेकिन आपके काम के लिए प्रशंसा आपको ज़रूर मिलेगी और आप काफ़ी अपने काम को लेकर सक्रिय भी रहेंगे। आप ये जाना चाहेंगे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, इससे आपको खुशी भी होगी। करियर में उन्नति करने के कई शुभ अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं। इस सप्ताह में प्रेम जीवन बहुत उत्तम होगा। शिक्षा के प्रति आपके मन को आप केंद्रित कर पाएंगे। जो भ्रमित हो रहा था मन, अब वो आप केंद्रित कर पाएंगे। अब जो शिक्षा से जुड़े बच्चे प्रेम संबंध में भी हैं, उनको थोड़ा सा तालमेल बिठाना होगा अपनी शिक्षा में और अपने प्रेम संबंध में। इस बात को समझने का प्रयास करना होगा कि प्रेम के लिए आपके पास सारी उम्र पड़ी है, लेकिन इस समय है आपको अपनी शिक्षा को महत्व देने की, उसको ज़रूरत समझने की। क्योंकि अगर आप इस समय अपनी शिक्षा पर ध्यान देंगे तो सारी आगे आने वाले समय में आप उसका ही उपयोग करने वाले हैं, उसी को आप लाभ के रूप में परिवर्तित करने वाले हैं। इसलिए यह ध्यान देना होगा। जो इस सप्ताह का अंतिम दिन है वो नवमी का दिन है, माँ दुर्गा के का अंतिम ये दिन है नवरात्रि का। इस दिन कंजकें बिठाई जाती हैं, छोटी कन्याओं का पूजन किया जाता है और छोटी कन्याओं के पूजन से माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो इस दिन एक तो आप शन, चींटियों को आटा डालें और एक काम ज़रूर करें पूरे सप्ताह में अपने माथे पर पीले चंदन का या फिर हल्दी का टीका ज़रूर लगाएं, बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। और नवरात्रि के जो नवदुर्गा का दिन है, इस दिन आप छोटी कन्याएं जो होती हैं उन कन्याओं का आशीर्वाद प्राप्त करें, उनको भोग लगाएं और आशीर्वाद प्राप्त करें। निश्चित रूप से आपकी जो भी इच्छाएं हैं वो सभी इच्छाएं आपकी पूरी हो सकती हैं। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।